ये जानकर हैरानी हो सकती है कि इलेक्ट्रिक ट्रेंस में ओवर हेड्लाइन से इकठा की हुई पावर पहिये के माध्यम से फ्लो होने के बाद पट्री की ग्राउंडिंग केबल में पहुँचती है तीन फेस वाला पावर कनवर्जन, रीजनरेटिव ब्रेकिंग और जिगजग ओवर हेड्लाइन्स ये सभी इलेक्ट्रिक ट्रेंड के तकनीक को काफी अनुखा बनाते हैं आईए सबसे सिंपल पॉसिबल डिजाइन से शुरू होने वाली इलेक्ट्रिक ट्रेंड के पीछे के सभी एंजिनियरिंग रहस्यों को समझते हैं इलेक्ट्रिक ट्रेन का सबसे सिंपल वर्जन यहां दिखाया गया है यहां एक सिंगल स्लाइडिंग वायर ओवर हेड लाइन से इलेक्टिक पावर एकठा करती है यह पावर सिंगल फेस इंडक्शन मोटर को दी जाती है इंडक्शन मोटर का रोटर वील से जुड़ा होता है सर्किट को पूरा करने के लिए induction motor का दूसरा टर्मिनल जमीन से संपर्क में होता है जमीन से ये संपर्क इसलिए पॉसिबल है क्योंकि वायर को पहले वील से एकसल ब्रश के जरीयर जोड़ा जाता है वील हमेशा पटरी के संपर्क में रहता है और पटरी इस तरह जमीन से संपर्क में रहती है जैसा कि दिखाया गया है आप देख सकते हैं कि OHL से जमीन पर करंट कैसे पास होता है ये पहले induction motor, फिर axle brushes, फिर पहियां और अंत में पटरी और जमीन से होकर गुजरता है जब करंट पास होता है, तो induction motor का rotor पहियों के साथ घूमता है हालां कि एक घूमने वाला पहियां आगे बढ़ेगा जिसका मतलब है कि अगला grounding circuit पिछले एक से बहुत कम दूरी पर होना चाहिए अब कुछ axle brush के details देखते हैं axle brushes को घूमने वाले पहिये में fit किया जाता है और इन carbon brushes के माध्यम से पहियों में current को transfer किया जाता है जो wheel axle से जुड़ी डिस्क पर slip होते हैं फिर से ये एक electric train का सबसे सरल वर्जन है आईए अब इस design में सुधार करें और अपनी train को और ज़ादा functional बनाएं overhead line में इस्तिमाल किया जाने वाला voltage 25 किलो वोल्ट है जो एक बहुत बड़ा voltage है motors को चलाने के लिए बहुत कम voltage की आवशक्ता होती है इस कारण से हमें इसे step down transformer में feed करने की आवशक्ता होती है जो voltage को desired level पर बदल देता है overhead line से power supply शुरू में transformer के primary से गुजरती है और यहां grounding के कारण circuit पूरा हो गया है transformer की action के कारण secondary winding में current induce होगा और कम voltage power motor को feed किया जाएगा train की तरहे उच्च traction के लिए motor को एक high torque का supply करना चाहिए इसके अलावा torque curve uniform होना चाहिए भले ही motor की speed भिन्न हो 3-phase induction motors उच्च एक समान torque आवशक्ताओं को प्राप्त करने के लिए सही विकल्प है इस motor को power देने के लिए 3-phase wire को खीचना एक अच्छा विचार नहीं है क्योंकि यह बहुत ही un-economical है इसलिए single-phase supply को 3-phase supply में बदलने के लिए rectifier और inverter का इस्तिमाल किया जाता है एक rectifier single-phase AC power को DC power में परिवर्तित करता है और फिर inverter DC power को 3-phase AC power में परिवर्तित करता है अब ये engine पटरी के उपर चलने के लिए तयार है अगर हम motor shaft और wheel axle के बीच कुछ gear ratio के साथ एक transmission system जोड़ते हैं तो हम torque output को और बढ़ा सकते हैं इस point पर हमने जो engine बनाया है वो एकदम सही लगता है हाला कि अगर हम इस engine से कई coaches को जोड़ कर एक पूरी train बनाते हैं तो ये बिल्कुल स्पश्ट हो जाएगा कि हमने जो single motor engine विक्सित किया है उसमें इन सभी coaches को खीचने के लिए sufficient power नहीं है तो आईए engine को और अधिक शक्तिशाली बनाने के लिए और अधिक motor wheel pairs जोड़ते हैं एक engine bogey का construction three face induction motors के साथ किया गया है जाहिर है तीन जोड़ी पहियों को चलाने के लिए एक engine में आम तोर पर ऐसे दो engine bogeys का इस्तिमाल किया जाता है इस पूरे engine में आप देख सकते हैं कि transformer और rectifier कैसे position है अब तक इस वीडियो में हमने दिखाया है कि कैसे हम single hanging wire का इस्तिमाल करके train में power transfer करते हैं हालांकि ये तरीका practical नहीं है कभी कभी train और overhead line के बीच की दूरी को समान रखना संभव नहीं होता है जिसका मतलब है कि उचित power collection के लिए एक height wearing mechanism का इस्तिमाल किया जाना चाहिए pantographs इस कारे को पूरा करते हैं एक आधुनिक pantograph इस तरह दिखता है आप देख सकते हैं कि एक pneumatic system के दबाओ के आधार पर pantograph अपनी उचाई को adjust कर सकता है अगर आप ध्यान से देखें current collector को पूरी तरह से horizontal होना चाहिए अन्य था power transmission में trouble होगा हमें उमीद है कि इस animation से आप समझ सकते हैं कि current collector हमेशा horizontal क्यों रहता है इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए क्रिपया हमारे pantograph के बारे में detailed video को देखें अब pantograph को कारे करते हुए देखते हैं अगर किसी कारण से pantograph wire से अपना connection खो देता है तो train अपने उच्च momentum के कारण कुछ km के लिए अपना free run जारी रखेगी क्या आपने कभी सोचा है कि overhead line zigzag तरीके से क्यों खिचती है ये arrangement ये सुनिश्चित करती है कि pantograph का collector head constant संपर्क के point पर overhead wire को नहीं चुता है इस व्यवस्था के कारण wear and tear कम से कम होती है हम induction motor supply की frequency को बदल कर speed को नियंतरित कर सकते है ये rectifier और एक inverter द्वारा पूरा किया जाता है driver frequency को बदलने के लिए lever को एक अलग notch पर सेट करता है और इसलिए motor की speed उसी के अनुसार होती है acceleration के बाद train के लिए सबसे महत्वपूर पहलू रुकना है ये कैसे पूरा किया जाता है क्या हमें induction motors को बंद कर देना चाहिए अगर ऐसा है तो train कई किलो मीटर तक पटरियों पर चलती रहेगी जब तक की वो रुकना जाए एक और विचार ये है कि हम electrical braking लगा सकते हैं एक साधारण induction motor में rotor की speed RMF के speed से कम होती है हालां कि supply frequency को कम करके हम इस condition को उल्टा कर सकते हैं दिल्चस्प बात ये है कि जब RMF की speed rotor की speed से कम होती है rotor bars में induced current की दिशा reverse हो जाती है ये rotor पर opposite दिशा में induced torque को अंजाम देता है ये एक perfect brake है बिना metal to metal के संपर्क वाला brake इस phase के दौरान motor generating mode पर चलती है हालां कि ये braking method अपनी पटरियों पर train को पूरी तरह से नहीं रोक सकती है क्योंकि regenerative braking कम speed पर काम नहीं करती है यानि ये train को धीमा कर सकती है लेकिन इसके बाद आपको train को पूरी तरह से रोकने के लिए pneumatic brakes लगाने होंगे ये एक अलग तरह का mechanical brake है यहाँ spring का force और compressed air forces opposite दिशाओं में piston पर काम कर रहे है दल्चस्प बात ये है कि जब driver cylinder से हवा छोड़ता है तो खींची हुई spring पिस्टन को पहिये की और खींचती है और brake लग जाती है ये brake system हवा के leakage या तूटे हुए compressor को सुरक्षा प्रदान करता है pressure release होते ही brake अपने आप लग जाती है हर एक wheel pair के लिए हर एक coach के नीचे pneumatic braking system लगाया गया है अब देखते हैं कि प्रतेक coach को power supply कैसे की जाती है प्रतेक coach की utilities के लिए power supply करने का एक तरीका self generation है coach frame के नीचे एक alternator लगाया जाता है और ये cardan shaft द्वारा संचालित होता है जो axle पर लगे gear box द्वारा संचालित होता है output को सुधारा जाता है और 110 volt DC बैटरी चार्ज होती है जिससे coach को continuous power की supply होती है लेकिन self generating method कारिशम नहीं है क्योंकि ये बहुत fluctuating output power का उत्पादन करती है इसलिए coach को power supply करने का सबसे आम तरीका है head on generation इस method में locomotive transformer में एक अतिरिक्त winding जोड़ी जाती है जो सभी coach इसको power supply करती है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं